केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी रहे खरनाल के दौरे पर। प्रधानमंत्री मोदी के प्रस्तावित दौरे के मद्देनजर सभास्थल, हेलीपैड वे प्रवेश द्वार आदि का किया निरीक्षण। भारतीय जनता पार्टी आने वाले विधानसभा चुनाव को कितना महत्वपूर्ण मान रही है, इसका अंदाजा हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की राजस्थान में लगातार की जा रही सभाओं को देखकर लगा सकते हैं। पीएम मोदी पिछले नौ माह में राजस्थान में सात सभाएँ कर चुके हैं और आगामी 28 जुलाई को नागौर के खरनाल में पीएम मोदी अपना आठवां दौरा कर जनसभा को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खरनाल के प्रस्तावित दौरे को देखते हुए शनिवार को केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी खरनाल पहुँचे और तैयारियों का जायजा लिया। इसी के साथ उन्होंने जनसभा के स्थल, हेलीपैड, वीआईपी प्रवेश द्वार आदि के बारे में भी पार्टी के पदाधिकारियों और प्रशासनिक अधिकारियों से चर्चा की। इस मौके पर नागौर विधायक मोहन राम, भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष सी आर चौधरी, प्रदेश महामंत्री जगबीर छाबा, भाजपा नेता भागीरथ मेहरिया, कुंजी सांखला माली समाज के अध्यक्ष कृपाराम देवड़ा, जिला महामंत्री रमेश अपूर्वा मौजूद रहे। गौरतलब है कि राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 बेहद नजदीक आ गए हैं और राजस्थान की सत्ता पर काबिज होने के लिए भाजपा हर कोशिश कर रही है। पीएम नरेंद्र मोदी जुलाई माह में दूसरा बार राजस्थान राज्य का दौरा करेंगे। मोदी खरनाल के वीर तेजाजी मंदिर माना जा रहा है कि इस दौरे में पीएम मोदी जाट समाज को लुभाने की कोशिश करेंगे। वैसे भी राजस्थान चुनाव में भाजपा पीएम मोदी के चेहरे पर ही चुनाव लड़ेगी। केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी ने बताया कि लोकदेवता तेजाजी मंदिर में दर्शन करने के बाद जनसभा के दौरान पीएम मोदी देशभर के किसानों के खातों में एक साथ किसान सम्मान निधि ट्रांसफर करेंगे। प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष सी आर चौधरी ने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी की इस जनसभा कार्यक्रम में नागौर सहित आसपास के जिलों से करीब तीन लाख लोग शामिल होंगे। केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी के अनुसार ये कार्यक्रम कृषि मंत्रालय और फर्टिलाइजर मंत्रालय आयोजित कर रहा है। नागौर जिले के खरनाल में पीएम मोदी की जनसभा होगी। इस जनसभा में पीएम मोदी 9 करोड़ किसानों के खाते में एक साथ अठारह हजार करोड़ रुपए पीएम मोदी किसानों के खाते में किसान सम्मान निधि ट्रांसफर करने के अलावा फर्टिलाइजर मंत्रालय की पीएम प्रणाम स्कीम में किसानों के लिए किए गए नए प्रावधानों का भी ऐलान करेंगे। बाइट कैलाश चौधरी, केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री।
हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का खरनाल के अंदर कार्यक्रम रखा गया, जिसमें देश के किसानों को किसान सम्मान निधि की किस्त को जारी करेंगे। यहाँ से किसानों के खाते में जो पैसा हर चार महीने के अंदर जाता है तो वह यहाँ से किस्त भी जारी करेंगे और फर्टिलाइजर को लेकर यहाँ पर मीटिंग रखी गई है, जिसमें यहाँ पर अभी हम स्थान देखने आए हैं और यहाँ के सभी लोगों में उत्साह है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी नागौर की धरती पर आ रहे हैं और निश्चित रूप से इसको लेकर पूरी तैयारियां की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर लोग भी आएंगे और यहाँ से एक प्रकार से जो किसानों को जो प्रधानमंत्री जी ने काम किए हैं, देश के किसानों की इनकम बढ़ाने के लिए हो, चाहे आज किसानों के दस हज़ार एफ बनाए जा रहे हैं, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है, इन सभी को लेकर जो देश के किसानों के लिए जो प्रधानमंत्री जी ने किया है, निश्चित रूप से मैं कह सकता हूँ कि यहाँ के जो कार्यक्रम की तैयारियाँ हैं वो पूरी आज यहाँ पर की जा रही है और सभी लोग यहाँ पर प्रधानमंत्री जी का स्वागत करेंगे।